गाइस Realme ने लॉन्च कर दिया है उसका brand new smartphone Realme five i. Guys smartphone का जो प्राइस है नाइन थाउजेंड रुपीज़ और नाइन थाउजेंड रुपीज़ के अंदर बहुत ही अच्छा खासा स्पेसिफिकेशन प्रोवाइड कर रहा है। लेकिन गाइस स्मार्टफोन का जो प्राइस है और वहाँ पर इन्फिनिक्स की तरफ से इन्फिनिक्स एस फाइव भी आता है नाइन थाउजेंड रुपीज़ के अंदर। तो यहाँ पर काफ़ी सारा दोस्तों कन्फ्यूज है इस दोनों स्मार्टफोन लेकर। तो इस दोनों स्मार्टफोन से कौन सा स्मार्टफोन बेस्ट होने वाला है, कौन सा स्मार्टफोन असल में बाय किया जाए, क्या आप कन्फ्यूज हो, जानना चाहते हो इस दोनों स्मार्टफोन से कौन सा स्मार्टफोन बेस्ट होने वाला है आपके लिए, तो ये वीडियो अब लास्ट तक जरूर देखते रहिए, क्योंकि गाइस आज इस वीडियो में इस दोनों स्मार्टफोन के बीच डिटेल कंपेयर करेंगे। उसी के साथ साथ मैं आपको बताऊंगा कौन सा स्मार्टफोन आपके लिए बेस्ट होने वाला है। हेलो गाइस, मैं हूं संजय, आप देख रहे हैं technical Baba Sanjoy YouTube channel. स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल में। बीच में वीडियो को अच्छा लगे तो जरूर एक लाइक करना, उसी के साथ साथ जो मेरा नया मेहमान हो अभी तक इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। उसी के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को ऑल में क्लिक करिए। दोस्तों चलिए आगे बढ़ते हैं। गाइस दोनों स्मार्टफोन नाइन थाउजेंड रुपीज़ के अंदर बहुत ही अच्छा खासा स्पेसिफिकेशन प्रोवाइड कर रहा है। ज़्यादातर डिफरेंस नहीं है स्पेसिफिकेशन के बारे में। दोस्तों देख लेते हैं कौन सा स्मार्टफोन उसका प्राइस के हिसाब से बहुत ही अच्छा खासा स्पेसिफिकेशन प्रोवाइड कर रहा है। पहला बात करते हैं दोनों स्मार्टफोन की बिल्ड क्वालिटी के डिजाइन के बारे में। गाइस Realme five i का जो डिजाइन होने वाला है बैक साइड की तरफ पॉलीकार्बोनेट बॉडी के साथ स्मार्टफोन आने वाला है। उसी के साथ साथ यहाँ पर डुअल कलर ग्रेडियंट भी है, क्वाड कैमरा सेटअप और एक L E D flash fingerprint sensor भी है। और फ्रंट साइड की तरफ देखा जाएगा इस स्मार्टफोन आने वाला है वाटर ड्रॉप नॉच के साथ। उसी के साथ साथ स्मार्टफोन का डिस्प्ले का जो बेजल और नीचे जो चेन होने वाला है बहुत ही छोटा होने वाला है। गाइस Realme five i का जो डिजाइन होने वाला है बहुत ही अच्छा खासा। और वहाँ पर Infinix S five के बारे में बताया जाए दोस्तों, स्मार्टफोन आता है बैक साइड की तरफ पॉलीकार्बोनेट बॉडी के साथ। उसी के साथ साथ यहाँ पर डुअल कलर ग्रेडियंट भी है, quad camera setup, L E D flash और फिंगरप्रिंट सेंसर भी है। और फ्रंट साइड की तरफ देखा जाएगा स्मार्टफोन आता है पांच होल डिस्प्ले के साथ। उसी के साथ साथ इसका डिस्प्ले का बेजल और नीचे जो चेन होने वाला है बहुत ही छोटा होने वाला है। गाइस यहाँ पर डिजाइन के बारे में बिल्कुल बाजी मारता है Infinix S five. तो आपको क्या लगता है कमेंट बॉक्स में जरूर बताना दोस्तों। इसके बाद आते हैं इस दोनों स्मार्टफोन की कैमरे के बारे में। गाइस यहाँ पर रियर कैमरे के बारे में बिल्कुल बाजी मारने वाला है Infinix S five, क्योंकि गाइस स्मार्टफोन आता है बैक साइड की तरफ क्वाड कैमरा सेटअप के साथ। इसका जो प्राइमरी सेंसर होने वाला है सोलह मेगापिक्सल, उसी के साथ साथ पाँच मेगापिक्सल है अल्ट्रा वाइड लेंस के लिए, दो मेगापिक्सल है डेप्थ सेंसिंग के लिए और एक जो सेंसर है लो लाइट सेंसर के लिए। गाइस यहाँ पर जो पिक्चर क्वालिटी आने वाला है बहुत ही अच्छा खासा। और वहाँ पर Realme five i आता है बैक साइड की तरफ क्वाड कैमरा सेटअप के साथ। इसका जो प्राइमरी सेंसर होने वाला है बारह मेगापिक्सल, उसी के साथ साथ आठ मेगापिक्सल है अल्ट्रा वाइड लेंस के लिए, दो मेगापिक्सल है डेप्थ सेंसिंग के लिए और दो मेगापिक्सल है माइक्रो लेंस के लिए। गाइस यहाँ पर भी पिक्चर क्वालिटी बहुत ही अच्छा खासा आने वाला है। लेकिन गाइस यहाँ पर रियर कैमरे के बारे में बिल्कुल बाजी मारने वाला है Infinix S five. इसके बाद आते हैं इस दोनों स्मार्टफोन की सेल्फी कैमरे के बारे में। गाइस यहाँ पर सेल्फी कैमरे के बारे में फिर से बाजी मारता है Infinix S five, क्योंकि गाइस स्मार्टफोन आता है बत्तीस मेगापिक्सल सेल्फी कैमरे के साथ।
जिसका एपरेचर है two point zero aperture, low light में बहुत ही अच्छा खासा फोटो खींचेगा। और वहाँ पर Realme five i आता है एट मेगापिक्सल सेल्फी कैमरे के साथ। इसका जो एपरेचर होने वाला है two point zero aperture, low light में बहुत ही अच्छा खासा फोटो खींचेगा। गाइस यहाँ पर रियर कैमरे के बारे में और सेल्फी कैमरे के बारे में बिल्कुल बाजी मारता है Infinix S five, लेकिन गाइस यहाँ पर प्रोसेसर के बारे में बिल्कुल बाजी मारता है Realme five i, क्योंकि गाइस स्मार्टफोन आता है Qualcomm Snapdragon का सिक्स सिक्सटी फाइव चिपसेट के साथ, जो कि एक ऑक्टा कोर चिपसेट है। इसका जो क्लॉक स्पीड रन करता है टू गीगाहर्ट्ज़ में, उसी के साथ साथ ये प्रोसेसर इलेवन नैनोमीटर में बेस्ड है। गाइस यहाँ पर जो गेमिंग परफॉर्मेंस मिलने वाला है बहुत ही अच्छा खासा। और यहाँ पर Infinix S five आता है Helio MediaTek का पी ट्वेंटी टू चिपसेट के साथ, जो कि एक ऑक्टा कोर चिपसेट है। इसका जो क्लॉक स्पीड रन करता है टू गीगाहर्ट्ज़ में, उसी के साथ साथ ये प्रोसेसर ट्वेल्व नैनोमीटर में बेस्ड है। यहाँ पर भी गेमिंग परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छा खासा मिलने वाला है, लेकिन गाइस Infinix S five से कई गुना बेटर गेमिंग परफॉर्मेंस मिलने वाला है Realme five i के अंदर। इसलिए दोस्तों यहाँ पर प्रोसेसर के बारे में बिल्कुल बाजी मारता है Realme five i। उसी के साथ साथ इस दोनों स्मार्टफोन की बैटरी के बारे में बताया दोस्तों, बैटरी के बारे में फिर से बाजी मारता है Realme five i, क्योंकि गाइस स्मार्टफोन आता है five thousand M H battery के साथ। उसी के साथ साथ out of box ten watt का चार्जर भी आता है। और गाइस स्मार्टफोन आता है माइक्रो एस बी पोर्ट के साथ। गाइस यहाँ पर जो बैटरी परफॉर्मेंस मिलने वाला है एक दिन तक तो आराम से निकल जाएगा। और वहाँ पर Infinix S five आता है four thousand M H battery के साथ। उसी के साथ साथ यहाँ पर out of box ten watt का चार्जर भी आता है और यहाँ पर माइक्रो एस बी पोर्ट है। यहाँ पर भी बैटरी परफॉर्मेंस ठीक ठाक मिलने वाला है। इसके बाद आते हैं इस दोनों स्मार्टफोन की स्टोरेज के बारे में। गाइस यहाँ पर Realme five i और Infinix S five आता है दोस्तों एक ही वेरिएंट स्टोरेज के साथ, four G B sixty four G B वाला वेरिएंट के साथ। उसी के साथ साथ दोनों स्मार्टफोन के अंदर है डेडिकेटेड सिम स्लॉट। दोनों स्मार्टफोन आता है आउट ऑफ बॉक्स पाई के साथ। दोनों स्मार्टफोन के अंदर three point five M M audio jack भी है। गाइस बात किया जाए दोनों स्मार्टफोन की प्राइस के बारे में, गाइस दोनों स्मार्टफोन का base variant four G B sixty four G B वाला वेरिएंट आता है नाइन थाउजेंड रुपीज के अंदर। गाइस दोनों स्मार्टफोन तो आता है नाइन थाउजेंड रुपीज के अंदर और नाइन थाउजेंड रुपीज के अंदर बहुत ही अच्छा खासा स्पेसिफिकेशन प्रोवाइड कर रहा है। लेकिन गाइस इस दोनों स्मार्टफोन से कौन सा स्मार्टफोन बेस्ट होने वाला है? गाइस अगर आपको बताया जाए, अगर आप नॉर्मल यूज करना चाहते हो आपके लिए बेस्ट स्मार्टफोन होने वाला है Infinix S five, क्योंकि गाइस यहाँ पर जो डिजाइन है बहुत ही असम और पांच होल डिस्प्ले के साथ स्मार्टफोन आता है। नाइन थाउजेंड रुपीज़ के अंदर पहला स्मार्टफोन भी है। अगर आप गेमिंग करना चाहते हो उसी के साथ साथ स्मार्टफोन को हेवी यूज करना चाहते हो तो आपके लिए बेस्ट स्मार्टफोन होने वाला है Realme five i, क्योंकि गाइस यहाँ पर है Qualcomm Snapdragon का सिक्स सिक्सटी फाइव प्रोसेसर जो गेमिंग परफॉर्मेंस के लिए ठीक ठाक प्रोसेसर भी है और टेन थाउजेंड रुपीज़ के अंदर ट्रेंडिंग प्रोसेसर भी है। उसी के साथ साथ यहाँ पर है फाइव थाउजेंड एम एच के बैटरी। ऐसे भी दोस्तों मेरे हिसाब से और इस दोनों स्मार्टफोन से बेस्ट स्मार्टफोन होने वाला है Realme five i, क्योंकि गाइस स्मार्टफोन गेमिंग परफॉर्मेंस के लिए भी बेस्ट है, उसी के साथ साथ हेवी यूज के लिए भी बेस्ट है। और गाइस इसका कैमरा क्वालिटी ठीक ठाक होने वाला है। हाँ इसका सेल्फी कैमरा बहुत ही कम है। अगर आप कैमरा और अदर्स परफॉर्मेंस के लिए चाहते हो दोस्तों आप Infinix के तरफ जा सकते हो। मुझे लगता है दोस्तों आपके लिए बेस्ट स्मार्टफोन होने वाला है Realme five i। तो आपको क्या लगता है कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताना दोस्तों, क्योंकि दोस्तों सबका राय तो अलग अलग होता है। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। उम्मीद करता हूँ मैंने आपका सारा डाउट क्लियर करा।
Video पसंद आए तो एक लाइक करना, उसी के साथ साथ जो मेरा नया मेहमान हो अभी तक इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। उसी के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को ऑल में क्लिक करिए, क्योंकि दोस्तों मैं इसी चैनल में इसी तरह का वीडियो एंड बहुत सारा लेटेस्ट स्मार्टफोन की अपडेट लाता रहता हूँ सबसे पहले आप लोगों के लिए, तो सब्सक्राइब तो बनता है। आज के लिए इतना ही, मिलता है अगले फ्रेश वीडियो में, तब तक के लिए bye friends, take care friends.